स्टूडेंट, तो आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं कि arithmatic reasoning क्वेश्चन। ठीक है, आजकल अगर देखा जाए तो बेसिकली कि रीजनिंग के जो क्वेश्चन है वो आजकल मॉडर्न रीजनिंग में ये सब पूछे जा रहे हैं। तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है हमारे पास, जैसे कि लिखा है इसमें, in a chess tournament each of 6 players will play every other player exactly once, how many matches will be played during the tournament. तो बेसिकली इसमें देखो मतलब इसको सॉल्व करेंगे अगर प्रोबेबिलिटी के तरीके से या किसी अदर मेथड से, तो उसमें हमारा टाइम ज़्यादा कंज्यूम होगा। हमको कम से कम मिनिमम समय में सॉर्ट आउट करना प्रॉब्लम। तो इसमें चलिए हम इसका देखते हैं। तो इसमें क्या कह रहे हैं कि एक चेस टूर्नामेंट है, ठीक है, each of 6 players will play every other player. जो भी 6 प्लेयर है वो हर एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं, तो एग्जैक्टली कितने मैच खेले जाएंगे या फिर यूँ कहें टूर्नामेंट। तो देखिए इसमें करना कुछ नहीं होता, सिंपल सा ट्रिक है, ठीक है। अगर हो सकता है आपके पास दूसरे मेथड हो, पर हमको सिर्फ मतलब ट्रिकी क्वेश्चन देखना है कि how solve with minimum time, ठीक है। तो अभी जैसे इसमें कुछ नहीं करना है, जैसे देखो इस टूर्नामेंट में कितने प्लेयर थे, 6। हमको ये बात याद रखनी है, 6 प्लेयर है ना, तो इसमें बस ओनली हम 1 लेस जाएंगे। जैसे कि अगर 6 प्लेयर्स हैं तो इसमें एक लेस चले जाइए, 5 4 3 2 1, ठीक है। करना कुछ नहीं है, बस इन सब का सम करना ही, यूँ समझ लो, ठीक है। तो इसका आंसर ये 15 हो जाएगा। अभी देखिए, अभी आइए आप सेकंड क्वेश्चन पे। अब जैसे कि रीजनिंग का ये दिल्ली पुलिस में और SSC CGL इन सब में ये भी एक आया हुआ अच्छा ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। तो इसमें हम देखते हैं, इसमें पूछ रहा है क्वेश्चन में at the end of a business, मतलब कि at the end of a business conference 10 people present all shake hands with each other once, how many handshake will there be all together. मतलब बेसिकली क्वेश्चन कह ये रहा है कि एक बिजनेस कॉन्फ्रेंस मीटिंग हो रही है जिसमें कि at the end of business conference जो 10 लोग हैं वो क्या करते हैं, आखिर में एक दूसरे से हाथ मिला रहे हैं। तो 10 लोग जब एक दूसरे से हाथ मिलाएंगे तो उसके बाद इसमें पूछ रहे हैं 10 people present all shake hand with each other, समझ रहे हो आप लोग, how many handshakes will there be all together, तो कितने मतलब हैंडशेक होंगे, यूँ समझ लो ये प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन। तो इसमें भी कोई ज़्यादा आपको कुछ सोचना नहीं है उतना, सिंपल सा हम ट्रिक पे जाएंगे, ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि ये सब ट्रिकी क्वेश्चन है। अभी तो इसमें कुछ नहीं, इसमें भी वही फंडा है अपना, 1 लेस जाएंगे। अभी जैसे कि इसमें कितने पीपल थे मीटिंग के अराउंड, मीटिंग के जैसे कि 10 थे, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप 10 लिख लो, उसके बाद आप एक लेस चले जाओ, जैसे ये 9 8 7 6 5 4 3 2 1। I hope आप समझ रहे होगे। बस इसका सम करना है हमको, कुछ ज़्यादा खास करना ही नहीं है ना इसमें ना ऊपर वाले में, सम करना है इसका बस। तो अभी इसमें सम कितना होगा आपका, ये 45, that's it, ये हो गया आपका आंसर।
तो देखिए अभी इसमें आप लोग देख रहे हैं ना ही इसमें कुछ था ना ही ये हमारे सेकंड वाले क्वेश्चन में कुछ था, ईजिली सॉल्व हो गया ना। अब जब इतने कम समय में, 1 मिनट के कम समय में भी जब हम इतना क्वेश्चन सॉल्व आसानी से कर सकते हैं, तो क्यों हम इतना कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन में जाएं, जैसे कि बहुत ज़्यादा कोई अच्छा लंबा मेथड लगाएं। क्यों? हमको समय 1 मिनट मिलेगा, 1 मिनट से कम में हमको ये सॉल्व करना है, तो क्यों ना हम ऐसी ट्रिक पे जाएं जिससे हमारा सॉल्यूशन जल्द से जल्द आए और कोई भी दिक्कत भी ना हो। सब आगे हम वीडियो ऐसी बनाते रहेंगे। अगर आपको इससे रिलेटेड वीडियो पसंद करेंगे आप लोग तो आगे फिर देखते हैं। अभी फ़िलहाल तो ट्रेंडिंग में क्वेश्चन जो भी आएंगे उसके हिसाब से हम वीडियो बनाते जाएंगे। ठीक है, धन्यवाद।